हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jitendra M R study पर। दोस्तों, मैं हूं Jitendra Mr Yadav. आज हम लोग अनुपात एवं समानुपात यानी Ratio and Proportion का पार्ट ग्यारह देखेंगे। अगर आप पार्ट दस तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है अनुपात एवं समानुपात का प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां जाकर देख सकते हैं। चलिए देखिए, तो आज हम लोग सिक्का से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे। देखिए तो क्वेश्चन, एक थैले में एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के सिक्कों की मूल्यों क्रमशः चार अनुपात पाँच, पाँच अनुपात छह का अनुपात है। यदि सिक्कों की कुल संख्या सात सौ साठ हो तो पचास पैसे की सिक्कों की संख्या ज्ञात करें। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे यहाँ एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसा, तो यहाँ पर लिखना है एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसा। देखिए तो यहाँ सिक्कों की मूल्यों क्रमशः दिया हुआ है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर संख्या यहाँ सिक्कों की संख्या लिख लेंगे, सिक्कों की संख्या, उसके बाद नीचे हम लोग लिखते हैं मूल्य। सिक्कों की संख्या ऊपर लिखना है और मूल्य नीचे लिखना है। तो यहाँ दिया हुआ है सिक्कों की मूल्य बराबर दिया हुआ है चार पाँच छह, तो अनुपात में दिया हुआ है चार अनुपात पाँच, उसके बाद अनुपात छह। तो आपको क्या करना है, देखिए तो यहाँ, यहाँ जो है एक टकिया है यानी एक रुपया वाला है और मूल्य यहाँ चार है, एक टकिया और यहाँ चार रुपया है, तो काय को एक टकिया देंगे जो चार रुपया हो जाएगा, तो आप सिक्कों की संख्या चार हो जाएगा। यानी एक टकिया, एक टकिया सिक्का को अगर चार सिक्का देते हैं तो चार रुपया हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ देखिए तो पचास पैसा है, पचास पैसा वाला सिक्का है और यहाँ पांच रुपया पुराना है। तो आप जानते हैं एक रुपया में पचास पैसा वाला सिक्का जो है दो सिक्का होगा तो एक रुपया होगा। यहाँ पांच रुपया है तो पांच दूनी दस, यानी कि दो दस सिक्का होना चाहिए यहाँ अनुपात में। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ देखिए तो पच्चीस पैसा, पच्चीस पैसा वाला सिक्का है जो कि अब नहीं चलता है, पहले चलता था। तो पच्चीस पैसा वाला यहाँ सिक्का है और यहाँ छह रुपया पुराना है। तो आप जानते हैं एक रुपया में पच्चीस पैसा वाला चार सिक्का देंगे तब एक रुपया पूरेगा, और पुराना यहाँ छह रुपया है तो छह चौक चौबीस, यानी कि यहाँ अनुपात में चौबीस। उसके बाद आपको क्या करना है, सबका यहाँ सिक्कों की संख्या का योग करते हैं। योग करते हैं तो हो जाता है दस और चार चौदह, और चौदह और चौबीस को जोड़ते हैं तो अनुपात में यहाँ अड़तीस हो जाता है। अनुपात में यहाँ सिक्कों की संख्या अड़तीस, लेकिन दिया हुआ है कुल सिक्का बराबर सात सौ साठ, तो यहाँ लिखेंगे सात सौ साठ। अनुपात में सात सौ सॉरी अनुपात में अड़तीस, लेकिन कुल संख्या बराबर रियल वैल्यू दिया हुआ है सात सौ साठ, तो सात सौ साठ। तो निकालेंगे एक अनुपात का मान निकालते हैं तो हो जाएगा सात सौ साठ बटा अड़तीस, काटेंगे तो एक अनुपात का मान हो जाता है दो। एक अनुपात का मान हो गया दो। तो क्वेश्चन में पूछा गया है पचास पैसे की सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसा यहाँ देखिए तो पचास पैसा वाला सिक्कों की संख्या दस है। एक अनुपात का मान सॉरी यहाँ बीस हो जाएगा, एक अनुपात का मान यहाँ बीस, अड़तीस दुना छिहत्तर और जीरो बच गया तो यहाँ जीरो हो जाएगा, यानी एक अनुपात का मान बीस। तो आपको क्या करना है, यहाँ पचास पैसा वाला सिक्कों की संख्या निकालना है। तो यहाँ अनुपात में दस है, लेकिन एक अनुपात का मान बीस, तो दस अनुपात का मान हो जाएगा दस गुना बीस, डेट is दो सौ हो जाएगा, यानी पचास पैसे वाले सिक्कों की संख्या जो है दो सौ हो जाएगा। तो यहाँ लिख लेंगे पचास पैसा वाली सिक्कों की संख्या, सिक्कों की संख्या बराबर दो सौ हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एक थैले में एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के कुल तीन सौ चालीस सिक्के हैं। इन सिक्कों का मूल्य पाँच अनुपात चार अनुपात एक के अनुपात में है। इन सिक्कों की संख्या क्रमशः कितनी है? यानी कि एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसों की सिक्कों की संख्या बताना है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लिखना है यहाँ एक रुपया, उसके बाद पचास पैसा, उसके बाद पच्चीस पैसा।
उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ देखिए तो एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसा। तो आपको बताए हैं, आपको सबसे पहले लिखना है सिक्कों की संख्या। सिक, सिक्कों की संख्या, सबसे पहले सिक्कों की संख्या लिखना है और उसके बाद नीचे लिखते हैं मूल्य, यानी सिक, सिक्का का मूल्य, जो सिक्का का कितना रुपया पूर रहा है। तो देखिए तो इस प्रश्न में जो है सिक्कों की संख्या नहीं दिया हुआ है, मूल्य दिया हुआ है, तो मूल्य को नीचे लिखते हैं, यानी पांच अनुपात चार, उसके बाद अनुपात एक। अब आपको क्या करना है, यहाँ एक रुपया वाला एक टकिया है, यानी एक, एक रुपया वाला सिक्का है और पांच रुपया पुराना है, तो पांच सिक्का होना चाहिए। उसके बाद देखिए तो यहाँ पचास पैसा है और यहाँ चार रुपया पुराना है, तो एक रुपया पुराने के लिए पचास पैसा वाला सिक्का दो चाहिए, तो यहाँ चार रुपया पुराना है तो चार दूनी आठ, दो से गुना कर दिए। और यहाँ देखिए तो पचास सॉरी पच्चीस पैसा वाला सिक्का है, पच्चीस पैसा वाला सिक्का है और एक रुपया पुराना है तो चार सिक्का होना चाहिए, यानी पच्चीस गुना चार तो एक सौ पैसा, डेट इज एक रुपया। तो यहाँ पच्चीस पैसा वाला सिक्का है और एक रुपया पुराने के लिए चार सिक्का चाहिए, और यहाँ एक रुपया पुराना है तो यहाँ चार हो जाएगा, चार एकम चार। अब आपको क्या करना है, यहाँ अनुपात लिखते हैं, उसके बाद सबका योग करते हैं, यानी सिक्कों की संख्या का योग करेंगे तो आठ चार बारह, बारह पाँच सत्रह, यानी कि अनुपात में सत्रह हो गया, लेकिन रियल मान जो है दिया हुआ है कुल तीन सौ चालीस सिक्के हैं, तो यहाँ लिखना है अनुपात में सत्रह, लेकिन रियल मान जो है तीन सौ चालीस है। तो एक अनुपात का अगर मान निकालते हैं तो यहाँ हो जाता है तीन सौ चालीस बटा सत्रह। उसके बाद अगर एक अनुपात का मान निकाले तो सत्रह दूनी चौंतीस, दो और जीरो बचा हुआ है तो जीरो। एक अनुपात का मान बीस निकल गया। अब प्रश्न में पूछा गया है कि सिक्कों की संख्या क्रमशः कितनी है, इन यानी सब सिक्कों की। तो यहाँ देखिए तो सिक्कों की संख्या एक रुपया वाला पांच है, तो यहाँ लिख लीजिए एक रुपया, एक रुपया के सिक्कों की संख्या, तो यहाँ पांच और अनुपात में पांच है, लेकिन एक अनुपात का मान बीस, तो पांच गुना बीस करेंगे तो एक सौ, यानी कि एक रुपया वाला सिक्कों की संख्या एक सौ हो गया सिक्का। उसके बाद पचास पैसा वाला निकालना है तो यहाँ लिखेंगे पचास पैसा पचास पैसा तो यहाँ अनुपात में आठ दिया हुआ है तो आठ गुना एक अनुपात का मान बीस तो आठ गुना बीस करते हैं तो एक सौ साठ सिक्का हो जाएगा। उसके बाद पच्चीस पैसा वाला निकालना है तो आपको क्या करना है, यहाँ लिखना है पच्चीस पैसा, पच्चीस पैसों की सिक्का की संख्या। तो यहाँ देखिए तो चार है तो चार गुना बीस यानी बीस गुना चार तो अस्सी सिक्का हो जाएगा। उसके बाद देखिए तो ऑप्शन किस ऑप्शन में मैच हो रहा है, एक सौ, एक सौ साठ, अस्सी, तो एक सौ, एक सौ साठ, अस्सी, ऑप्शन नंबर बी मैच हो रहा है, यानी कि एक रुपया वाला सिक्कों की संख्या एक सौ है, पचास पैसा वाला सिक्कों की संख्या एक सौ साठ है और पच्चीस पैसा वाला सिक्कों की संख्या अस्सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो एक थैले में एक रुपया पचास पैसा और पच्चीस पैसे के सिक्के भरे गए हैं, जिसका अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात दस है। कुल सिक्कों का मूल्य बहत्तर रुपया है। बताइए कि कुल सिक्कों की संख्या कितना है। तो फिर से आपको वही प्रक्रिया अपनाना है। सबसे पहले लिखना है एक रुपया, उसके बाद पचास पैसा, उसके बाद पच्चीस पैसा। अब आपको क्या करना है, तो जैसे यहाँ देखिए तो सिक्कों की संख्या, यहाँ लिखेंगे सिक्कों की संख्या, सिक्कों की संख्या ऊपर लिखते हैं और नीचे लिखते हैं मूल्य। हर हमेशा आपको इस बात पर पूर्ण रूप से ध्यान देना है कि ऊपर लिखना है सिक्कों की संख्या और नीचे लिखना है मूल्य, जिससे आपको प्रश्न बनाने में सुविधा होगा। तो आपको क्या करना है, जैसे यहाँ दिया हुआ है सिक्कों की संख्या, तो 25 पे सिक्कों के भरे गए हैं, जिसका अनुपात दो तीन दस है। तो सिक्कों की संख्या दिया हुआ है दो अनुपात तीन अनुपात दस। अब आपको क्या करना है, जैसे इसका मूल्य निकालेंगे तो एक रुपया वाला दो सिक्का है तो यहाँ दो रुपया हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पचास पैसा वाला तीन सिक्का है तो डेढ़ सौ पैसा, डेट इज डेढ़ रुपया यानी वन पॉइंट पाँच जीरो यानी डेढ़ रुपया। उसके बाद पच्चीस पैसा वाला दस सिक्का है तो पच्चीस गुना दस करेंगे तो ढाई सौ पैसा, डेट इज ढाई रुपया यानी दो पॉइंट फाइव जीरो। अब क्या करना है, सबका योग करते हैं तो रुपया में कितना हो जाता है, ढाई डेढ़ हो जाता है चार, चार दो छह, यानी रुपया में हो गया छह। उसके बाद आपको क्या करना है, सिक्कों की सिक्कों की संख्या का योग करते हैं तो यहाँ हो जाएगा दस तीन तेरह, तेरह दो पंद्रह यानी पंद्रह। तो आपको क्या करना है, जैसे यहाँ छह रुपया बराबर, यहाँ छह रुपया बराबर पंद्रह, यानी छह रुपया, यहाँ रुपया में छह है लेकिन यहाँ सिक्कों की संख्या पंद्रह हो रहा है, तो यहाँ छह रुपया बराबर सिक्कों की संख्या पंद्रह हो गया। तो एक रुपया का मान निकालते हैं तो पंद्रह बटा छह। तो प्रश्न में कहा गया है कि कुल मूल, कुल सिक्कों का मूल्य जो है बहत्तर रुपया है, तो बहत्तर रुपया के मान निकालना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ बहत्तर रुपया बराबर, तो यहाँ पंद्रह बटा छह गुना यहाँ बहत्तर है तो बहत्तर से गुना कर देंगे। छह से अगर बहत्तर में भाग देते हैं तो बारह छह बहत्तर, पंद्रह गुना बारह करेंगे तो डेट इज एक सौ अस्सी हो जाएगा। यानी बहत्तर रुपया में कितना सिक्कों की संख्या होगा, तो एक सौ अस्सी सिक्कों की संख्या हो जाएगा, यानी एक सौ अस्सी सिक्का हो जाएगा। देखिए, अगर आप पहली बार भाषा वाला प्रश्न को देख रहे होंगे तो थोड़ा आपको प्रॉब्लम हो सकता है, तो फिर से आप वीडियो को दूसरी बार तीसरी बार करके देखिए, आप जरूर सीख जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।